નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરે છે અંતરંગ. આજે આપણી સાથે છે એક એવો સુમધુર અવાજ કે જેણે મહેનતથી ખૂબ સ્ટ્રગલ કરીને પોતાનું નામ, પોતાની જગ્યા અત્યારે સંગીત અને ગાયકીની દુનિયામાં બનાવી દીધું છે. mohammad irfan जी हमारे साथ है। mohammad irfan जी, आपका स्वागत है। क्या पसंद करेंगे mohammad irfan में किस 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 नाम से पुकारते हैं?
Thank you so much.
इरफान?
Mohammad Irfan. अच्छा, उसमें इरफान।
नहीं नहीं, ऐसे इरफान, ओके। इरफान जी, पहला तो सवाल ये है कि जिस तरह से एक भेंट मिली है हिंदुस्तान को इस आवाज़ की, आ, बहुत सारे ऐसे सवाल भी आते हैं कि जो नॉर्मली कंपटीशन में नेशनल लेवल के कंपटीशन होती है, सिंगिंग कंपटीशन, और उसमें बहुत फिक्सिंग किया जाता है।
जी। <laughs> जी।
हाँ, पहले से डिसाइड किया जाता है कि ये बंदा इसके साथ इसको ही लिफ्ट करना है।
ओके।
स्टेट वालों की फीलिंग्स जो अंदर होती है उसको भी एनकेश करने की कोशिश की जाती है।
ओके।
कहीं लास्ट राउंड तक गुजरात वाले को आगे ले आया जाता है, बाद में उसको बोले चलो, फिर कहीं जाके आंध्रा वाले को पकड़ लाते हैं, कहीं जाके महाराष्ट्र, ये एनकेश।
<laughs> जी। ओके।
तो सही में रियलिटी सोच है, क्या सही में ऐसा टैलेंट हिंदुस्तान को मिलता है? पर्सनल एक्सपीरियंस आपका है ही।
अ, जी, मेरा ही पर्स मैं अपना ही पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर सकता हूँ, क्योंकि और टीवी शोज़ में या और लोगों के साथ क्या हुआ है मैं नहीं जानता। बट हाँ, मेरे साथ अ, अ, जो एक्सपीरियंसेस हुए हैं वो बहुत अच्छे ही हुए हैं। मैंने सारेगामापा में हिस्सा लिया था। एक तो मैं जब छोटा सा बच्चा था, चाइल्ड सिंगर के तौर पे मैंने गाया था नाइनटीन नाइंटी सिक्स में। उसके बाद अ, बहुत बड़े लेवल पे सारेगामापा ने लॉन्च किया था चैलेंज दो हज़ार पाँच, दो हज़ार पाँच में, और ये बहुत ही बड़े लेवल पे लॉन्च हुआ था और बहुत अ, अच्छा गुणी अ, गुणीजन मेंटर्स थे उसमें और अ, लाखों अ, लोगों ने ऑडिशन दिया था, तो मैं भी उसमें गया था और मैंने उसके ऑडिशन राउंड्स क्लियर किया और काफ़ी उसमें अ, आगे तक आया था मैं। और मैंने ऐसा कोई डिस्क्रिमिनेशन या ऐसा कुछ तो फेस नहीं किया था, honestly, very honestly, to be very honest. हाँ, बट एक पॉइंट के बाद अ, मुझे वोट्स कम मिलने लगे थे। उसका रीज़न कुछ और था। उसका रीज़न ये था कि मैं हैदराबाद से बिलोंग करता हूँ, तो उस वक्त साउथ में, साउथ इंडिया में इन टोटल हिंदी शोज़ की व्यूअरशिप बहुत कम थी, तो बट नेचुरल मुझे वोट्स कम मिलते थे। ये हुआ था वॉइस ऑफ इंडिया में, अ, जब जहाँ पब्लिक वोटिंग थी, तो वॉइस ऑफ इंडिया में अ, अ, मेरे साथ जो थे वो इशमीत सिंह थे, वो लुधियाना से, and he won the show और sadly he is not with us any more, we lost him.
हम्म
But Harshit Saxena जो लखनऊ के थे, तो इन लोगों को बहुत सारे वोट्स आते थे। इनफैक्ट I remember जिस दिन मैं एलिमिनेट हुआ था उस दिन वोटिंग पैटर्न कुछ इस तरह डिक्लेयर किया गया था कि पहले रेस्ट ऑफ इंडिया के वोट्स, फिर उसके बाद adding the home state votes. तो उस दिन जो टॉप फाइव लोग थे उनमें से जब रेस्ट ऑफ इंडिया के वोट्स ऐड किए तो मैं नंबर वन पे था, और जैसे ही मेरे अ, हैदराबाद के वोट्स और आंध्र के वोट्स उसमें ऐड किए गए तो I was eliminated.
ये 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 एक, एक सवाल ये भी होता है कि हिंदुस्तान इतने अलग अलग कलर्स में बटा हुआ है, साउथ में जाएंगे, नॉर्थ ईस्ट में जाएंगे, नॉर्थ में जाएंगे, वेस्ट में जाएंगे, तो और साउथ में भी मतलब चार अलग अलग स्टेट्स, उसमें भी अलग अलग मूड है, अलग अलग कलर्स है।
बिल्कुल। राइट, बिल्कुल
आ, बात ये आती कि इरफान जब कंपटीशन में पार्टिसिपेट किए थे तब शायद होम टाउन या तो होम स्टेट से इतना नहीं मिला था, लेकिन गायकी वो कभी कहते हैं ना एक कि जो हीरा है वो कभी छिप नहीं सकता।
बिल्कुल। हम्म,
हो सकता है कई दिन तक वहीं पड़ा रहे, कई सालों तक पड़ा रहे, कई महीनों तक पड़ा रहे, लेकिन जब बाहर आता है ना तो उसका प्रकाश हर एक को रिकॉग्नाइज करना पड़ता है कि बॉस दम तो है बंदे में।
जी जी।
मेरा सवाल ये है आपसे कि अलग अलग कलर्स और जब एस्टाब्लिश हो चुके, पूरा हिंदुस्तान प्यार करने लगा इरफान को।
हम्म,
इरफान को जब प्यार करने लगा, जब बहुत सारे लोग प्यार करते हैं ना, तो कहीं ना कहीं वो पहले दिल में एक जगह होती है, फिर दिमाग पे चढ़ जाती है।
जी।
कभी ऐसा महसूस हुआ यार इरफान अभी ये तो हो गया दोस्त, अभी तो ना अचीव कर लिया बॉस, जोरदार?
नहीं, वो मुझे आज तक नहीं हुआ है। I mean I am very happy about this fact कि मुझे आज तक वो फीलिंग नहीं आई कि मैंने चलो अचीव कर लिया है, क्योंकि हमेशा से मेरा बचपन से ही मेरा एक सपना था कि I always wanted to be a playback singer. मैंने रियलिटी शोज़ में हिस्सा लिया, सारेगामापा में गया और फिर वॉइस ऑफ इंडिया में हिस्सा लिया, मैंने ये सब किया, but I always wanted to be a playback singer. मेरा फोकस था कि मैं प्लेबैक सिंगर बनूं और uh, फिर बहुत मेहनत मेहनत लगी और रियलिटी शो से कुछ हेल्प तो नहीं मिलता है, playback singing is a different feel altogether. तो बट जब फाइनली प्लेबैक में भी गाने आने लगे और गाने हिट होने लगे और काफ़ी सारे गाने आज मेरे पास हैं जो बहुत बड़े हिट्स हैं, उसके बाद भी मेरी भूख अभी भी ख़त्म नहीं हुई है। मुझे अभी भी लगता है कि मुझे और बहुत सारे।
इरफान, एक ब्रेक पॉइंट आता है हर एक के इंसान की लाइफ में। आपने बचपन से कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिया, प्लेबैक भी शुरू, सही टर्निंग पॉइंट क्या मानते हैं अपनी लाइफ में?
मैं टर्निंग पॉइंट बिल्कुल मानूंगा सारेगामापा को, जो दो हज़ार पाँच में मैंने किया था, चैलेंज दो हज़ार पाँच, और उसके बाद मैंने फिर किया था वॉइस ऑफ इंडिया। वो मेरे लिए बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा, क्योंकि उसके बाद मुझे मुंबई सिटी में रहना मेरे लिए आसान हो गया, because I started doing shows and concert, so money started coming in, so that made things easy for me to stay in Mumbai. And then again the hard work started to get playback songs. वहाँ से फिर दोबारा स्टार्ट फ्रॉम the scratch वो स्टार्ट हुआ। Then I got a song in the film Murder two, Phir Mohabbat. That was a huge turning point for me, क्योंकि वो गाना बहुत बड़ा हिट हुआ, वो फिल्म बड़ी हिट हुई और उस गाने को लोगों ने बहुत प्यार किया। तो वहाँ से मुझे म्यूजिक कंपोजर्स ने बुलाना शुरू किया।
ये मर्डर मर्डर की बात कर रहा हूँ क्योंकि ऐसा तो नहीं होता है कि सीधा जाके घर पे लेटर आ जाता है या तो कॉल आ जाता है कि बेटे कल आ जाओ, कल आपका शूट करना है।
नहीं, काश ऐसा होता।
मुझे इसके इसके हाँ काश ऐसा होता, मुझे इसके पीछे की वो स्टोरी सुननी है, क्या हुआ था, बार बार रगड़ने तो खोट झूठे झूठे पाँव भी पड़ने होंगे। <laughs> अरे गुरुजी वाह आप तो बहुत महान है, ये भी बोलना पड़ता है कभी कभी सक्सेस होने के लिए।
आ, ऐसा करते हैं लोग, बट फॉर्चुनेटली मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, मतलब झूठे लोगों की तारीफ।
क्या हुआ था, क्या कैसे आई मर्डर आप में?
मैंने अपनी सीडी बनाई। मैंने पहले तो रियलिटी शोज़ किए, जैसे मैंने आपको बताया। मुझे लगा कि रियलिटी शोज़ से शायद कोई मुझे देख के बुला ले गाना गवाने के लिए, बट ऐसा नहीं होता है। आ, शायद आजकल ऐसा होता होगा, क्योंकि आजकल मैं देख रहा हूँ कि रियलिटी शोज़ से काफ़ी, हाँ, कमिटमेंट्स दे जा, दिए जाते हैं ऑन स्क्रीन, कुछ कुछ पूरे होते हैं, कुछ नहीं होते हैं, ऐसा है।
कमिटमेंट भी दी जाते है, फुलफिल होता है।
तो मेरे साथ तो कोई कमिटमेंट भी नहीं हुआ था ऑन स्क्रीन कि मुझे कोई गाना गवाएगा, तो फिर फुलफिलमेंट का चांस ही नहीं। तो मैं वहाँ से ही बहुत ही पीछे था। बट फिर रियलिटी शोज़ ख़त्म करने के बाद तब मैंने फिर से मेहनत शुरू की कि मुझे प्लेबैक में कुछ करना है। मैंने अपनी सीडी बनाई, ऑडियो सीडी, और वो सीडी मैं म्यूज़िक कंपोजर्स को देने लगा कि प्लीज़ मेरी आवाज़ सुन लीजिए, अगर पसंद आता है तो आपको।
कहाँ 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 दर दर कौन से कौन से दर पे जाके आए?
मैंने मैंने इस्माइल जी इस्माइल जी को दिया था, और मिथुन मेरे बहुत ही एक चहीते कंपोज़र हैं, मैं उनको बहुत पसंद करता हूँ उनके म्यूज़िक को, तो उनके पास मैंने एक सीडी दी थी अपनी, और वहाँ उन्होंने मेरा मेरी आवाज़ सुनी, उनको मेरी आवाज़ पसंद आई और उन्होंने मुझे बुलाया। फिर वहाँ से मुझे गाने मिलने शुरू हुए।
बस वो पहला गाना जहाँ से आपको लगता है कि हिंदुस्तान ने ये आवाज़ को पहचाना, मैं चाहूँगा कि उसका कुछ पेश किया जाए।
ज़रूर ज़रूर, वो गाना फिल्म मर्डर टू से ही है, फिर मोहब्बत। दिल संभल जा ज़रा, फिर मोहब्बत करने चला है तू, दिल यहीं रुक जा ज़रा, फिर मोहब्बत करने चला है तू।
ओके, दर्शक मित्रों, यहीं आप भी रुक जाओ क्योंकि वक्त हुआ है छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद बात करेंगे इरफान जी से बीजा तबक्का। विराम बाद फरी एक और स्वागत है आपનું कार्यक्रम अतीत में। इरफान जी, आपने बताया कि मर्डर मिल गई और वो आवाज़ और जो गाना मतलब हिंदुस्तान ने एक्सेप्ट भी कर लिया, लोग चाहने लगे। यू एस पी क्या मानते हैं? और मैं इसलिए ये सवाल पूछ रहा हूँ कि ज़्यादातर ये होता है कि कभी एक गाना कोई हिट हो जाता है, उसके बाद नॉर्मली एक्टिंग में भी यही बात होती है, एक टेस्ट जो सब जगह चल गया, सबने पसंद कर दिया, फिर उस आर्टिस्ट को उसी टेस्ट के गाने या तो उसी टेस्ट के रोल भी मिलते हैं।
बिल्कुल सही बात।
ये एक एक बन जाता है, एक कोई भी एक आर्टिस्ट होता है, एक दायरे में बंद हो जाता है, एक बाउंड्री बन जाती है। आ, दूसरा आ, आ, अगर कोई म्यूजिक डायरेक्टर है वो पसंद भी नहीं करता कि उसको इस टोन में मैं लेके जाऊं।
हम्म बिल्कुल हुआ है और होता है, सबके साथ होता है ये।
क्या आपके साथ भी ऐसा हुआ?
और I don't think इसमें कोई ख़राबी है, क्योंकि आ, इसका मतलब ये है कि जो भी सिंगर है या एक्टर है वो उस तरह के गाने गाने में एक्सेल करता है, इसीलिए उसको उस तरह के गाने गाने के लिए मिलते हैं। जैसे कि फिर मोहब्बत एक रोमांटिक सॉन्ग था, लव सॉन्ग था, वो गाना हिट हुआ। उसके बाद मुझे कई सारे लव सॉन्ग्स गाने के मौके मिले और उसके बाद से लगातार आ, कुछ चार पांच गाने जो मेरे आए वो गाने भी बहुत बड़े हिट हुए और वो सारे गाने या तो लव सॉन्ग्स थे या सैड सॉन्ग्स थे, बट आसपास की गली के थे।
लेकिन नहीं लगता कि कहीं जो वर्सेटैलिटी है जो वो कहीं दब जाती है, क्योंकि अंदर से इरफान खुद चाहते हैं कि यार मुझे ये भी टेस्ट करना है, एक भी ट्राई करना है, लेकिन वो ऑफर नहीं आती। ऐसा भी कभी होता है, अंदर अंदर लगता है कि यार ऐसा भी अगर मुझे मूड मिले ना गाने का तो भी मैं अच्छा परफॉर्म कर सकता हूँ।
वो ज़रूर हर सिंगर में होता है, हर एक्टर में होता है कि हर कि मैं ये भी तरह का गाना गाऊँ, वो भी गाना गाऊँ, मेरे अंदर भी है। बट वो वर्सेटैलिटी इतनी की जो भूख है वो इतनी ज़्यादा नहीं है, इतनी बड़ी नहीं है कि मैं जो जिस काम में मैं बहुत अच्छा हूँ, जो मुझे पता है लव सॉन्ग्स और सैड सॉन्ग्स और रोमांटिक सॉन्ग्स गाने में जिसका फील बहुत अच्छा होता है, ऐसे गाने गाने में जो मुझे मज़ा मिलता है वो उससे कई बड़ा है। वर्सेटैलिटी दिखाने से बहुत ज़्यादा बड़ा मज़ा मुझे इसमें आता है जो मैं गाता हूँ उसको अच्छे से गाने में और उसमें और ज़्यादा से ज़्यादा गाने गाने में। तो मैं पर्सनली बिलीव करता हूँ कि वर्सेटैलिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मैं नहीं मानता हूँ।
ये शो जाना जाता है कि दिल खोल के उनके जवाब दिए जाए, और मैं भी चाहूँगा कि जो सवाल अभी मैं पूछने जा रहा हूँ वो भी आप उसका जवाब बिल्कुल सही और दिल खोल के।
मैं बिल्कुल सही और दिल खोल के ही बोल रहा हूँ, वरना मैं बोलता कि नहीं मैं मुझे वर्सेटैलिटी बहुत पसंद है और मुझे गाने हैं।
ओके, हम हम हाँ, यहाँ हम वो बुक तो रखते नहीं है कि हाथ रख के बताइए कि मैं जो कहूँगा सच कहूँगा, सच के।
नहीं नहीं नहीं, मैं वैसे ही सच कहता हूँ बहुत।
ओके, मेरा सवाल ये है कि जब भी कोई एक नया आर्टिस्ट इंडस्ट्री में आता है तो सीनियर, सो कॉल्ड सीनियर, उसमें हलचल पैदा हो जाती है और कोशिश ये की जाती है कि ये कहीं ये खेमे में घुस ना जाए। इस वजह से सच्ची झूठी कोई भी कहानी बनाकर उस नए दमदार जो परफॉर्मर है उसको रोकने की कोशिश भी की जाती है। ऐसा आक्षेप भी कई बार इसी शो में कई लोगों ने एक्सेप्ट भी किया हुआ है। आप अपने एक्सपीरियंस से क्या मानते हैं?
ओके, पर्सनली मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ है <clears throat> क्योंकि uh, मैंने रहमान साहब के लिए गाया मेरी पहली फिल्म रावण में, और फिर उसके बाद मिथुन ने, जैसे मैंने बताया, फिर मोहब्बत और फिर यारिया में, और बहुत बहुत अच्छे अच्छे गानों ने मुझसे गवाया, एक विलन में गवाया। तो इससे पहले मिथुन भी कई सिंगर के साथ काम किया करते थे और फिर उन्होंने मुझसे गाने गवाने शुरू किए और मैंने उनके लिए कुछ गाने गाए और और भी सिंगर्स हैं जो उनके लिए गाते हैं। और फिर हिमेश जी के लिए मैंने गाए हैं गाने एक्सपोज में और सलमान भाई की फिल्म किक और प्रेम प्रेम रतन धन पायो में गाया मैंने।
तो हिमेश जी के यहाँ भी बहुत सारे सिंगर्स हैं जो पहले से गाते हुए आ रहे हैं, और फिर मैं अभी जुड़ा हूँ उनके साथ और, और भी उनकी फिल्मों में आगे गाने वाला हूँ, गा रहा हूँ, और और भी नए सिंगर्स हैं जो आएंगे और गाएंगे उनके साथ। तो I don't, मैंने तो ऐसा पर्सनली कुछ फेस नहीं किया है जो किसी और सिंगर ने कोशिश की हो जो मुझे किसी कैंप में एंटर करने की के लिए रोका हो, क्योंकि I don't think ऐसे कैंप्स अब बहुत ज़्यादा एग्जिस्ट नहीं करते हैं आजकल, जो मुझे लगता है, क्योंकि मैं कितने अलग अलग म्यूजिक कंपोजर्स के साथ काम कर रहा हूँ आजकल, और हर जगह मैं जाता हूँ तो मुझे उतना ही कंफर्ट लेवल फील होता है, क्योंकि there are lot of good people who are working around in the current time in the music industry, which I feel personally.
Irfan विचलित नहीं होते तकलीफों में भी, वो अपने आप को संभाल लेते।
बिल्कुल।
ये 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 वर्च्यू कहाँ से डेवलप हुआ? क्योंकि मैंने अभी जो जब बारह मिनट गई है अभी तक, उस वक्त मैं ये ये देख रहा हूँ और बॉडी लैंग्वेज का थोड़ा स्टडी भी कर रहा हूँ।
ओके ओके बिल्कुल।
विचलित नहीं होते, यानी कई बार ऐसी घटनाएं भी हुई होगी लाइफ में बचपन से लेके अब तक कि कई ऐसी घटनाएं होगी कि शायद इरफान की जगह और कोई होता तो हो सकता है डिस्टर्ब हो जाता।
हम्म, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
ऐसी कौन सी एक घटना जो खास आपको लगता है कि उस वक्त सबसे ज़्यादा स्टेबल आप रहे थे?
बिल्कुल है, ऐसी बहुत सारी सिचुएशन आई आई हैं लाइफ में जब मेरे लिए बहुत मुश्किल रहा, और I think सबसे मुश्किल मेरे लिए एक, एक, एक दौर आया था मेरे लिए सबसे मुश्किल था, जो मैंने आपको बताया कि मैंने दो तीन साल का टाइम मांगा था अपने पेरेंट्स से इंजीनियरिंग ख़त्म करने के बाद कि मुझे अपने म्यूज़िक में करियर बनाने के लिए कोशिश करनी है, मेहनत करनी है। तो उन दो तीन सालों में मेरे लिए काफ़ी मुश्किलें मैं, मुझे फेस करनी पड़ी थी।
लाइक
सबसे बड़ी मुश्किल जो मेरे लिए थी वो ये थी कि मेरे मेरे डैड मुझसे नाराज़ थे, and he didn't want me to shift to Mumbai and try for Bollywood playback. He उन्होंने बोला था कि इंजीनियर तुम बन गए हो, आगे के या तो पढ़ाई करो या फिर जॉब करो, तो वो मुझसे नाराज़ थे।
ये नौटंकी बोटंकी गाना वाना ये सब,
हाँ, तो वो उनका ये था कि नहीं, बहुत ही बहुत ज़्यादा इमोशनल है और बहुत प्यार करते हैं, but he is a father, और हर माँ बाप चाहते हैं कि बच्चे का लाइफ बच्चे की लाइफ सिक्योर हो, एक जॉब मिल जाए, कमाई स्टार्ट हो जाए, फिर शादी हो जाए, सेटल हो जाए, सब यही चाहते हैं।
पापा रूड है या सफिशिएंट है?
तो वो भी यही चाहते थे, उनका इंटेंशन बुरा नहीं था। He knew the talent in me, but he didn't want कि मैं मुंबई जैसे शहर में जाके स्ट्रगल करूं और परेशान हो जाऊं अकेले।
क्या ज़रूरत क्या है, ऐसा सोचते होंगे, ज़रूरत क्या है, इतना पढ़ा लिखा है लड़का है।
हाँ, इंजीनियर है तो क्यों इतना परेशान होना, और जैसे कहते हैं कि चप्पलें घिसना और ये सब क्यों क्यों करे। तो उनका इंटेंशन अच्छा था, but I believed in my instinct, और मुझे मुझे ये था कि भले ही कुछ हो या ना हो, कोशिश तो मुझे करनी।
हैदराबाद से मुंबई जब आए थे, तीन साल का वक्त मांगा था, मालूम है कि थाउजेंड डेज चाहिए मुझे।
Yeah.
Thousand day तो बरसों से कहा जाता है कि कोई भी नया काम शुरू करो तो उसके लिए थाउजेंड डेज होगा, चाहे कोई Business होता है तो भी कहते हैं कि थाउजेंड डेज तो आपको रुकना ही पड़ेगा, बाद में मालूम पड़ेगा आपको, खरी खोटी मार्केट की भी मालूम पड़ेगी, और बिजनेस सेटल होना है तो थाउजेंड डेज में हो भी जाएगा, अगर नहीं होता है तो विड्रॉ कर लो अपने आप।
Okay. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Right. Mm-hmm.
इस थाउजेंड डेज में एरिया बदल गया था, जगह बदल गई थी, लोग बदल गए थे, माहौल बदल गया था, सब नया था।
राइट, सब नया था मेरे लिए।
अपने आप को इतने बड़े शहर में और इतनी बड़ी इंडस्ट्री में अपनी एक पहचान बनाना, वो एक दिलो दिमाग में बैठा हुआ था।
राइट, बिल्कुल।
लेकिन इतना इजी भी नहीं था, जैसे आपने बताया बहुत मेहनत करनी पड़ी। उस वक्त कौन ऐसे लोग थे जिन्होंने जब आए तब से लेके जब तक हिट हुए, जब तक रिकग्नाइजेशन मिला, तब तक सपोर्ट दिया था?
ऑफ कोर्स, सबसे पहले तो मेरे पेरेंट्स, मेरी फैमिली, मेरे मम्मी डैडी, हाँ, और मेरे भाई।
मुंबई की बात करता हूँ, लोकल
और मुंबई में मेरे बहुत सारे दोस्त हैं और उन दिनों जैसे मैंने बताया मैंने रियलिटी शोज़ किए थे, तो रियलिटी शोज़ के दौरान जो को कंटेस्टेंट्स थे उनसे मेरी बहुत अच्छी दोस्ती होने होने लगी। तो उस दौरान मेरे दोस्त बने जो आज भी मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, वो भी सिंगर्स हैं, ऐश्वर्या निगम है, अमिताभ नारायण और ऐसे और और कुछ सिंगर्स हैं, तो उनसे दोस्ती हुई और वो आज भी दोस्त हैं। तो उनसे बहुत हिम्मत मिलती थी, बहुत सपोर्ट मिलता था, क्योंकि सब अपने अपने घर से अपने अपने होम टाउन को छोड़ के मुंबई आए थे। सबका एक ही सपना कि सिंगर बनना है और सब कहीं ना कहीं लगे हुए हैं कि कोई इधर जा रहा है, मैं आज उस कंपोजर से मिल के आया, मैं आज उस वहाँ मैंने वहाँ से डी दी है आज, अरे वहाँ से कॉल आएगा, यहाँ से कॉल आएगा। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा फेज था। और आज <laughs> के सीडी पहुँच गई उसकी पार्टी।
कॉल आने से पहले पार्टी भी हो जाती होगी, सीडी पहुंच गई, सीडी पहुंचने की पार्टी।
हाँ, तो ऐसे बहुत सारे खूबसूरत मोमेंट्स हैं और आज भी हम लोग दोस्त हैं। और आज हम लोग जब याद करते हैं दस ग्यारह साल पहले की वो उन सारी बातों को याद करते हैं तो बहुत खुश होते हैं और बहुत अच्छा लगता है कि ऊपर वाले ने, ऊपर वाला मेहरबान है कि हम कुछ कर पाए हैं।
ओके, यहाँ रोकूंगा इरफान जी, वक्त हुआ अगेन एक छोटे से ब्रेक का। दर्शक मित्रों, વિરામ બાદ અંતિમ તબક્કાની વાતો ઇરફાનજી સાથે। વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં। इरफान जी, आपने बताया कि बहुत सारे दोस्त भी थे, कंटेस्टेंट जो जिनके साथ आपने रियलिटी शो भी किए, वो था तो थोड़ा एक सपोर्ट भी मिला था, और ये भी होता था कि चलो ये भी मेरे जैसे स्ट्रगलर ही है, तो एक अभी कहीं डिप्रेस होता है तो दूसरा उसको सपोर्ट करता है, रुकना यार, कोशिश करते ना, ये इसको दे, पहचान भी होती है।
बिल्कुल
स्ट्रगलिंग टाइम जो होता है ना वो अलग होता है।
जी।
उस वक्त बहुत सारे लोग एक साथ में एक दूसरे को सपोर्ट में रहते हैं, लेकिन जहां एक बंदा उसी ग्रुप में से कहीं एक अच्छा सा अचीव कर लेता है, उसके बाद कहीं माहौल बदल जाता है, नजरिया बदल जाता है।
हम्म। I think जो मेरे दोस्त हैं वो बहुत ही अच्छे दोस्त हैं। I mean, और इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि मेरे दोस्त हैं,
इरफान जी, आप किसी की बुराई नहीं करते यार, सबकी।
नहीं मैं, क्योंकि I think मैं बहुत फॉर्चुनेट हूँ। मैं शायद उन चंद लोगों में से हूँ इस दुनिया में जिनके साथ बहुत कम बुरा हुआ है, शायद ये हो सकता है। And मैं इसलिए बार बार ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करता हूँ कि God has been really kind to me, कि मुझे जो दोस्त भी मिले हैं वो इतने अच्छे मिले हैं कि वो तब भी मेरे साथ थे दस ग्यारह साल पहले, आज भी हम उतने ही अच्छे दोस्त हैं। और और फिर रास्ते में कुछ और भी दोस्त बनते हैं, जो दोस्त बनते हैं और दूर हो जाते हैं, तो मैं उनकी बात नहीं करूँगा, क्योंकि वो अगर बिछड़ गए हैं तो उसका मतलब वो उस लायक थे ही नहीं कि आगे उनके साथ दोस्ती बढ़ सके, इसलिए। बट जो है मेरे साथ वो बहुत सालों से हैं और इंशाल्लाह आगे भी रहेंगे।
आ, आ, ये बात ज़्यादा होती रहती है कि वो ज़माने के गाने थे वो बहुत अच्छे थे। हाँ, आज की तारीख में पचास साल के बाद भी वो गाने लोग याद करते हैं, उनकी तर्ज उनको याद होती है, उनके एक एक शब्द याद होते हैं, धुन याद होती है।
बिल्कुल।
और आजकल के ज़माने के जो गाने हैं, बस जब तक एफ एम में बजे तब तक ठीक है, एफ एम वालों ने बजाना बंद कर दिया, वो गाने बिल्कुल साइड में चले जाते हैं।
हम्म। हम्म।
What is your genuine opinion? जिस तरह से पहले के गाने कंपोजिशन होते हुआ करते थे, सिंगर में वेरिएशन होते थे, या तो कुछ भले कहो कि इतना वेरिएशन नहीं था, फिर भी वो लंबे अरसे तक वो गाने बिल्कुल आज की तारीख में उनकी गूंज सुनाई देती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज के गाने, क्योंकि आपने पुराने गाने भी बहुत गाए, स्टेज पे भी परफॉर्म किया आपने, क्या मानते कि आ, कहीं कमी है या तो यही वक्त की मांग है?
जी जी, करेक्ट। बिल्कुल वक्त की मांग है, और मैं बिल्कुल भी ये नहीं मानता हूँ कि आज के गानों में कोई कमी है, ये मैं नहीं मानता हूँ, क्योंकि आज भी बहुत अच्छा म्यूज़िक बन रहा है, बहुत ही मेलोडियस सॉन्ग्स बन रहे हैं। फ़र्क ये है कि पहले आ, कम गाने बन, बनते थे और वो कम गाने ही बहुत ज़्यादा लोग सुनते थे और बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते थे। आजकल बहुत सारे गाने बनते हैं, बहुत सारी फिल्में बनती हैं, तो the quantity of work has increased a lot, I mean by many times. तो बहुत सारे गाने बनते हैं, बट इसका ये मतलब नहीं है कि बहुत सारे गाने ख़राब ही बनते हैं, बहुत अच्छे गाने भी बनते हैं आजकल और चलते भी हैं। बट हाँ, ऑफ कोर्स आजकल uh, जो वेस्टर्न इन्फ्लुएंस हुआ है म्यूज़िक पे हमारे, वो भी अच्छा है, उससे भी एक अच्छा एक नया साउंड आया है जो लोगों को पसंद आ रहा है। बट उसके साथ साथ कुछ बुरी चीज़ें भी आई हैं, जैसे कि म्यूज़िक में थोड़ा सा करप्ट थोड़ा सा करप्ट भी हो गया है म्यूज़िक। सबसे बुरी चीज़ जो है वो अल्फाज ख़राब हो गए हैं बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अल्फाज ख़राब हो गए, ख़ास करके जो जो पार्टी सॉन्ग्स होते हैं और डिस्को और क्लब के गाने होते हैं, उनमें कुछ भी कोई भी लिरिक्स होते हैं, जैसे कि कुछ दो लोग जो बस बात कर रहे हैं दो लोग, और हर मतलब हर दूसरे तीसरे गाने में मतलब शराब की बात और ये सब।
मतलब ऐसे गाने जो ईयरफोन के अलावा सुन नहीं सकते हम,
हाँ, मतलब हाँ, जो मतलब जो हाँ।
अपने कानों में ही लगा के सुन लो तब तक ठीक है। आ, फैमिली में अगर कहीं कोई गाना आता है तो एक वर्ड आता है, उस टाइम पापा जानबूझ के आवाज़ थोड़ी कम कर देते हैं।
<laughs> हाँ, तो ये एक चीज़ है जो ख़राब है।
इरफान जी, आ, जो संगीतकार होता है ना, उनका तो फेवरेट एक इंस्ट्रूमेंट होता ही है, या तो कोई एक राग भी होता है।
जी जी
एक सिंगर होता है ना, उसे भी कोई एक इंस्ट्रूमेंट से विशेष प्यार होता है।
जी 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 बिल्कुल।
आपका आपका कौन से कौन से इंस्ट्रूमेंट से विशेष प्यार है?
जी, मैं हारमोनियम पे रियाज़ करता हूँ। मेरे गुरुजी उस्ताद मुर्तज़ा खान साहब ने मुझे अ, अ, सिखाया, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है हारमोनियम के साथ। और मुझे कीबोर्ड सीखने का बहुत मेरा मन है, मुझे पियानो सीखने का बहुत मन है, मैं जल्दी सीखना शुरू करूँगा इंशाल्लाह।
ओके, नए पुराने सब गाने आपने परफॉर्म उस वक्त कंपटीशन में किए थे। दिल को छू जाने वाला या तो बिल्कुल दिल के करीब हो, ऐसा कोई पुराना गाना कौन सा है? This is the last question यार।
बहुत ऐसे बहुत गाने हैं, बहुत गाने हैं।
फिर भी मतलब रफ़ी साहब, मुकेश जी, किशोर दा, क्यों कौन सा कौन सा फेवरेट सिंगर कौन सा है सबसे पहले तो?
और रफ़ी साहब के तो रफ़ी साहब मेरे हमेशा से ही रफ़ी साहब फेवरेट सिंगर रहे हैं। बट रिसेंटली मैंने किशोर दा के कुछ गानों के कवर वर्जन्स बनाए। uh, एक दूसरी कंपनी ने मुझे uh, बुलाया था उसके लिए और मैंने गाया और वो यूट्यूब पे बहुत हिट हुए हैं। तो वो मेरे लिए बड़ा सरप्राइजिंग था क्योंकि मुझे लगता था कि मैं रफ़ी साहब के गाने ठीक ठाक गा लेता हूँ और किशोर दा के गाने में शायद मेरी आवाज़ को शायद सूट नहीं करेंगे, ये मुझे लगता था। और जब मैंने ये कवर वर्जन्स बनाए तो वो यूट्यूब पे इतना लोगों ने उसको पसंद किया कि मैं खुद सरप्राइज रह गया। जैसे कि अभी पल पल दिल के पास तुम रहती हो ये गाना और छू कर मेरे मन को, ये सब गानों के मैंने कवर्स बनाए और वो काफ़ी लोगों को पसंद आया।
पुराना कोई गाना अभी अंत लास्ट तबक्के में?
ज़रूर, किशोर दा का ही गाना गाया हुआ पल पल दिल के पास। पल पल दिल के पास तुम रहती हो, जीवन मीठी प्यास ये कहती हो, पल पल दिल के पास तुम रहती हो।
ऐसे तो लास्ट सवाल मैंने बोला था, लेकिन ये गाने के बाद मैं पूछ सकता हूँ कि ये पल पल दिल के पास कौन रहता है?
जी। <laughs> I think साल दो साल बाद जब शायद मेरी शादी हो जाएगी तो पता चल जाएगा सबको, आपको भी।
<laughs> Okay, wish you all the best आपकी करियर के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए।
Thank you so much, pleasure.
દર્શક મિત્રો, આ હતી ખાસ વાત mohammad irfan સાથે। વચ્ચે મેં જે પૂછ્યું એની ઉપરથી જ કદાચ ખ્યાલ આવ્યો હશે કે એક એવું કેરેક્ટર કે છે ને કે સંગીત બિલકુલ સાફ હોય છે. સાફ દિલનો માણસ જ્યારે કોઈ પણ ગીત અથવા સંગીતની દુનિયામાં આવે છે તો એ બીજા બધા એમની સાથે ભીડમાં રહેલા લોકો કરતાં કંઈક અલગ જ દેખાઈ આવે છે. અને કદાચ ક્યાંક આ ટ્વેન્ટી સિક્સ મિનિટ્સની વાતમાં એ ફીલ થાય છે કે જે ગાય છે એ દિલથી, એના કરતાં સાથે એ માણસ વિચારે છે, પોતાના વિચારો પણ એટલા શુદ્ધ રાખે છે. આશા રાખીએ કે આવનારા દિવસોમાં અત્યાર સુધી જેટલા ગીતો આપ્યા છે લોકોએ તેને દિલથી વધાવ્યા છે, આવનારા દિવસોમાં આવા જ સુંદર સુંદર ગીતો આપણને પેશ કરતા રહે. Thank you very much, thanks again.
Thank you, thank you so much, pleasure being here.
ફરી મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં એક નવા અતિથિ સાથે. ત્યાં સુધી આપશો નમસ્કાર.